नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा का जो सिलेबस है BA Part 3rd Year का, और इकोनॉमिक्स का हम डिस्कशन यहाँ पर करेंगे और पेपर वन के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। मैं आपको बता दूं कि जो हमारे पुराने जो वीडियोज़ हैं उसमें हम लोगों ने ये बताया है कि फर्स्ट ईयर का सिलेबस और सेकंड ईयर के सिलेबस के ऊपर भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। तो धीरे-धीरे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सिलेबस के ऊपर, और लॉकडाउन की इस स्थिति में जितना हम कर सकते हैं उतना हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जो BA Part 3rd Economics का जो के जो पेपर हैं उनमें कौन-कौन से दो पेपर चलते हैं, और जो फर्स्ट पेपर है वो तो कंपलसरी है, सेकंड पेपर में चॉइस है। तो चॉइस क्या है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर मैं यही बताना चाहूँगा आपको कि धीरे-धीरे हमारा उद्देश्य यही है कि हम ओवरऑल जो सिलेबस है पहले उसके बारे में चर्चा करें और उसके बाद हम आ, उनको पढ़ना प्रारंभ करें। तो अभी तो हम लोग सिर्फ यहाँ पर सिलेबस को ही डिस्कस कर रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि इसमें भी जो पेपर है वो तीन घंटे का ही होगा, थ्री आवर लिमिट जो है वो अलॉटेड है और ड्यूरेशन, और जो मार्क्स अलॉटेड है वो सेवेंटी फाइव मार्क्स हैं, यानी पचहत्तर नंबर का ये पेपर होगा, इतने अंकों का होगा। और जो कि पूर्व की भांति आप लोग जानते ही है कोटा यूनिवर्सिटी का पैटर्न और अर्थशास्त्र का पैटर्न की तीन जो है वो सेक्शन अलॉटेड हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। और इसमें मैं आपको बता दूं कि सेक्शन जो ए है इसके अंतर्गत जो दस क्वेश्चन आते हैं, वन मार्क्स ईच होता है और ये शॉर्ट आंसर टाइप होते हैं और जिनकी वर्ड लिमिट है वो ट्वेंटी वर्ड्स होती है। और इसके अंतर्गत आपको सारे क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट करने होते हैं। सेक्शन बी में आप देख रहे हो कि ये थर्टी फाइव मार्क्स का होता है और टू फिफ्टी वर्ड्स इसकी लिमिट होती है, यानी अप्रॉक्सीमेटली दो से ढाई पन्ने, टू एंड हाफ पेज यहाँ पर आप, यहाँ पर आप कर सकते हो इसमें टोटल। इसके अतिरिक्त इसमें जो मेन चीज़ है वो ये है कि आपके हर यूनिट से दो क्वेश्चन आएंगे और आपको कोई भी एक क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट करना पड़ेगा। आपको जहाँ भी किसी चीज़ में डाउट हो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लें। और मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि सिलेबस पर डिस्कशन करते टाइम पर आप इस सिलेबस को पूरा सुनें, बार-बार में सुनें और अपनी नोटबुक में नोट कर लें। इसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो सेक्शन सी है उसमें चार क्वेश्चन आते हैं और जो चार क्वेश्चन होते हैं उनमें से कोई दो क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करने हैं और जो आंसर की वर्ड लिमिट है वो लगभग अप्रॉक्सीमेटली फाइव हंड्रेड वर्ड है। इसका मतलब आपको पाँच छः पन्ने पेजेज जो हैं वो फिल करने होते हैं। और ये कोई फिक्स नहीं है, इकोनॉमिक्स एक ऐसी विषय है जहां आपको आंसर है जो लिमिटेड वर्ड्स में ही देना होता है, ज़्यादा चीज़ें नहीं लिख पाते हैं आप लोग, जितना याद है और जितना पूछा गया है वही आप लोग लिखें, इस चीज़ का ध्यान रखें।
इसके बाद मैं आपको बताना यहाँ पर चाहूँगा कि अब हम शुरू करते हैं सिलेबस को, और पहली यूनिट है वो नेशनल इनकम की है और national income and social accounting. तो हम नोट करते चलें, nature and importance of macro economics, nature and importance of macro economics यानी समष्टिगत अर्थशास्त्र की का महत्व और प्रकृति, इसको आपको पढ़ना है। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पर कि concept and measurement of national income, इसका मतलब ये है कि राष्ट्रीय आय की अवधारणा और उसका मापन। आप लोग नोट करते चलें, राष्ट्रीय आय की अवधारणा और उसका मापन। नेक्स्ट आप चलोगे national income identities with government and international trade, यानी राष्ट्रीय आय की समीकाएँ क्या होती हैं, उसके समीकरण क्या क्या होते हैं, और सरकार और अंतर्राष्ट्रीय जो ट्रेड है उसके साथ उनके संबंध है वो कैसे होते हैं, उस हिसाब से हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। और सामान्य तौर पर यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि circular flow of national income यहाँ पर हमको बहुत अच्छे से देखना पड़ता है, आय का चक्राकार प्रवाह। इसके बाद आप देखोगे कि incorporation of environmental concern in national account, यानी पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए, पर्यावरणीय मुद्दों को ध्यान में रखते हुए हम लोग नेशनल इनकम की अकाउंटिंग कैसे करते हैं, और इसके अंतर्गत एक बहुत महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है ग्रीन अकाउंटिंग का, इसके बारे में पढ़ना होता है। इसके बाद हम यूनिट सेकंड, थर्ड की और फोर्थ की बात करते हैं। तो इसके अंतर्गत आप यहाँ पर देखोगे कि यूनिट जो सेकंड है वो आउटपुट एंड एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, और ये यूनिट बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें थ्योरीज हैं। सबसे पहले आप देखोगे कि सेज लॉ ऑफ मार्केट यानी से का बाजार नियम है, प्रोफेसर जे बी से और उनका नियम है। इसके बाद आप थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तो the classical theory of employment है, यानी रोजगार का प्रतिष्ठित सिद्धांत है। और इसके बाद आप थोड़ा सा और आगे बढ़ोगे तो Keynesian objection to the classical theory, इसका मतलब क्लासिकल थ्योरी के ऊपर कीन्स ने जो आपत्तियां दर्ज कराई थी वो कौन-कौन सी थी, Keynesian objection to the classical theory. Then इसके बाद आप चलोगे तो Keynesian theory of output and employment यानी कीन्स का आय और रोजगार के निर्धारण का सिद्धांत, ये बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत है इकोनॉमिक्स में। इसके बाद आप देखोगे aggregate demand and aggregate supply function यानी समग्र मांग और समग्र पूर्ति फलन, ये भी बेहद ज़रूरी और इम्पोर्टेंट टॉपिक है, हमें पढ़ना है ये बीए फाइनल ईयर में। इसके बाद the principle of effective demand है यानी प्रभावी मांग का सिद्धांत।
और ये भी कीन्स के सिद्धांत से ठीक आगे का सिद्धांत है, इसे हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर। कंजम्पशन फंक्शन यानी उपभोग फलन क्या है, और इसके अंतर्गत हमें एवरेज और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम यानी जो उपभोग की जो सीमांत और औसत प्रवृत्ति है उसके बारे में हमें अध्ययन करना है, एपीसी और एमपीसी। हम लोगों ने पहले भी इनके बारे में पढ़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल से पढ़ेंगे। और factors influencing consumption spend consumption spending यानी जो उपभोग व्यय है उसको प्रभावित करने वाले प्रमुख तत्व हैं वो कौन-कौन से हैं। तो ये आपका सिलेबस हो गया सेकंड यूनिट का। इसके बाद हम लोग चलते हैं यूनिट थर्ड की तरफ। तो investment and rate of interest यानी निवेश और जो ब्याज की दर है वो इस में दी गई है। तो the investment multiplier and its effectiveness in L D Cs least developed countries के अंतर्गत मल्टीप्लायर जो है निवेश गुणक उसकी प्रभावशीलता क्या है, इसके अंतर्गत हम पहले निवेश गुणक को पढ़ेंगे और उसके बाद उसकी जो प्रभावशीलता है लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज यानी जो अल्प विकसित देश हैं उनके अंतर्गत उसको हम लोग पढ़ेंगे। एल डी सीज काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन जाता है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर के कॉन्टेक्स्ट में कि वहाँ पर ये लागू होता है कि नहीं होता है। थ्योरीज ऑफ इन्वेस्टमेंट और जो निवेश के सिद्धांत है उसमें ऑटोनॉमस और इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट है यानी स्वायत्त और प्रेरित निवेश। यहाँ पर ऑटोनॉमस यानी स्वायत्त है और इंड्यूस्ड यानी प्रेरित है, तो स्वायत्त और प्रेरित निवेश। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पर कि मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल यानी एम ई सी को हम पढ़ेंगे, पूंजी की सीमांत दक्षता। और इसके बाद सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट इक्वलिटी यानी बचत और निवेश की समानता और उनके साम्य बिंदु को हम देखेंगे यहाँ पर। और इसमें आप नेक्स्ट देखेंगे कि थ्योरीज ऑफ जो इंटरेस्ट है यानी बचत के जो सिद्धांत हैं उनमें तीनों सिद्धांत हमारे सिलेबस में है। क्लासिकल यानी प्रतिष्ठित सिद्धांत भी है, नियो क्लासिकल यानी नव प्रतिष्ठित, और कीन्सियन थ्योरीज ऑफ इंटरेस्ट यानी कीन्स का जो सिद्धांत है ब्याज दर का वो। तो इस प्रकार से ये यूनिट हमारी जो सेकंड है, सॉरी थर्ड है, वो ख़त्म होती है, फिनिश होती है। फिफ्थ यूनिट के ऊपर हम लोग डिस्कस करते हैं। फिफ्थ यूनिट में मैं आपको बता दूं कि ये पूरी जो यूनिट है वो ट्रेड साइकिल से रिलेटेड है। ट्रेड साइकिल क्या होते हैं? अर्थव्यवस्था में होने वाले आर्थिक उच्चावचन यानी economic fluctuations in the economy. तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे nature and characteristics of trade cycle यानी उनकी जो प्रकृति है, विशेषताएं हैं, वो क्या है व्यापार चक्रों की, और व्यापार चक्रों के ऊपर कीन्स का व्यू क्या है, Keynesian view of trade cycles, then concept of accelerators, यहाँ पर हम बात करेंगे कि तुरक का की अवधारणा है वो क्या है। Then Samuelson और हिक्स की हम बात करेंगे कि हिक्स और सैमुअल्सन ने जो अपना गुणक त्वरक का सिद्धांत दिया था, मल्टीप्लायर एक्सीलेटर के इंटरेक्शंस का मॉडल जो दिया था व्यापार चक्रों का, ट्रेड साइकिल्स का, उसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। और how we can control the trade cycles यानी इन व्यापार चक्रों के ऊपर नियंत्रण कैसे किया जा सकता है, तो व्यापार चक्रों पर नियंत्रण। ये बहुत छोटी यूनिट है कंपैरेटिवली, आप देखोगे ऊपर से, तो हम लोग रणनीति बना करके बहुत अच्छे से स्टडी करेंगे लॉकडाउन के इस पीरियड में भी। और कोरोना के इस काल में आपको ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इकोनॉमिक्स जैसे गंभीर विषय को भी हम लोग आसानी से यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। और जो लास्ट यूनिट है उसको हम लोग यहाँ पर अब देख लेते हैं। इकोनॉमिक ग्रोथ से संबंधित ये यूनिट है, आप लोग देख पा रहे होंगे। पूरी जो यूनिट है वो इकोनॉमिक ग्रोथ से संबंधित है, यानी आर्थिक वृद्धि। तो ये भी यूनिट बहुत बड़ी नहीं है, इजी यूनिट है और ग्रोथ मॉडल्स हैं और बहुत ज़्यादा नहीं है वो भी। तो आप लोग यहाँ पे देखोगे कि सोर्स ऑफ ग्रोथ यानी आर्थिक वृद्धि के स्रोत कौन-कौन से हैं, और इसके बाद हेरड मॉडल, हेरड और डोमर मॉडल को इसमें हम देखेंगे, और ये किस प्रकार से इनस्टेबल होता है, आर्थिक रूप से अस्थिरता इसमें आ जाती है, जिसे कि हम लोग छुरीधार संतुलन भी बोलते हैं, नाइफ एज इक्विलिब्रियम, उसे हम इसमें पढ़ेंगे। Then neo classical growth model, और इसमें नियो क्लासिकल में हमें मीड और सोलो आते हैं, लेकिन यहाँ पर अकॉर्डिंग टू सिलेबस हमारे पास जो है सोलो मॉडल दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम सोलो का मॉडल पढ़ेंगे और आर्थिक वृद्धि और तकनीकी जो प्रोग्रेस है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। जो सजेस्टेड बुक्स हैं वो मैं बता दूं, यहाँ पर इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं उनके लिए सेपेरो बहुत अच्छी किताब आती है, हिंदी मीडियम वाले भी इसको पढ़ सकते हैं। Macro economic analysis Edward Shapiro की बहुत अच्छी किताब है। आप लोग एम सी बेस्ट की बुक को भी रेफ़र कर सकते हो, मैक्रो इकोनॉमिक्स, ये हिंदी इंग्लिश दोनों में आती है। तो ये दो किताबें तो यहाँ पर बन जाती हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि यदि इन किताबों से आपके सिलेबस में कोई दिक्कत आती है तो आप एच एल आहूजा की बुक भी ले सकते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स की, जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आती है और अच्छी बुक है। एच एल आहूजा बहुत अच्छी किताब है, तो एच एल आहूजा को आप लोग रेफ़र कर सकते हैं। क्लास में आप लोग देख सकते हैं और कुछ मटेरियल आप इंटरनेट से भी देख सकते हैं। आ, तो ये सिलेबस हमारा कंप्लीट होता है। यदि यहाँ पर और भी किसी को सिलेबस में कोई दिक्कत आती है तो आप लोग एम एल झिंगन को भी रेफ़र कर सकते हैं। हालांकि एम एल झिंगन में टॉपिक्स ज़्यादा हैं बट सिलेबस को काफ़ी कवर करती है ये, तो उसे भी आप लोग ले सकते हैं। तो ये सिलेबस आपका पूरा हुआ यहाँ पर। तो मेरे सामने ये आपका कंप्लीट सिलेबस है और इसको आपको देखना है। और जो भी आपको डाउट हो उसे आप कमेंट सेक्शन में पूछ लें। जो भी रेफर्ड बुक है या इसके अतिरिक्त कोई चीज़ है। और अभी मैं आपको बता दूं कि अभी फ़िलहाल जो है बहुत मुश्किल है कि आपकी रेगुलर क्लासें शुरू हो पाएँ। और इसी में मैं आपको बता दूं जो सजेस्टेड बुक है उसमें आप एम सी बेस्ट का तो मैंने आपको नाम ले दिया है, लक्ष्मण नाथुराम का जी की बुक है उसे भी आप लोग देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त Rana and Verma macro economics जो है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में आ रही है। तो जो बेस्ट बुक है आपको मैं यहाँ पर सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप राणा एंड वर्मा और लक्ष्मी नारायण नाथुराम का, और ऊपर से आप देखोगे तो एम सी बेस्ट हिंदी इंग्लिश दोनों में आ रही है। तो ये कुछ किताबें ऐसी हैं जो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल हैं, तो इनको आप लोग देखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। और सिलेबस में चेंजेस की संभावना बहुत ज़्यादा है नहीं, ऑलमोस्ट यही सिलेबस इस बार रहना है। तो आप लोग यहाँ से इनको पढ़ लें और कोई भी डाउट हो तो पूछ लें। और अभी हाल ही में मैंने एक यूट्यूब का चैनल जो ये बनाया है, इसके माध्यम से तो आपको पढ़ा ही रहा हूँ। इसके अतिरिक्त मैं आपको बता दूँ कि ग्रुप ऑफ इकोनॉमिक्स के नाम से एक टेलीग्राम का चैनल है, ग्रुप ऑफ इकोनॉमिक्स, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं थ्रू टेलीग्राम। और इसके अतिरिक्त आपको मैं बता दूं कि व्हाट्सएप का भी एक ग्रुप है economics with DS educator, तो वहाँ भी आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, और जहाँ आपको रेगुलर रूप से इकोनॉमिक्स से संबंधित अपडेट है वो मिल जाएगी। और उसके लिए लिंक आपको भेजने की ज़रूरत नहीं है मेरे सामने, क्योंकि आप लोगों के पास मेरे नंबर है, आप लोग मैसेज कर सकते हो। और इस ग्रुप में सिर्फ इकोनॉमिक्स से संबंधित मटेरियल ही शेयर किया जाएगा। Thank you so much. यदि कोई संदेह हो तो you can ask in the comment box. Thank you.